प्रशी संदुरामपाल जी महराज के सालेध्य में विशाल सत्सन्व भंडारे का आलन दिले आपके सेवा में उपस्तित रहेंगे सर्वसाथ संद सत्दुरामपाल जी महराज मैं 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 करते हुए कच्छू न ला गया हाथ जो भी भैक पूरल गुरु से मिट गई लकली आस तो इसी दोहे को सार्थक करते हुए आज संदुरामपाल जी महराज के अनुवाई एक शोबा यात्रा निकाल रहे हैं आज हम उसी शोबा यात्रा की कवरेज के लिए आये हुए हैं तो मैं अपने कैमरा में से अपील करूग कि बत्तों की शोबालों की एक लंबी लाइन हमें देखने को मिलती है और बड़े ही विवस्तित रूप से सारे शोबालों लोग इसमें चल रहे हैं और ट्राफिक को भी बड़े आराम से मैनेज किया जा रहा है है जो संदुरामपाल जी महराज के अनुवाई है वो बहुत connects सकते हैं कि जो लोग है वही हातों में सफेग रहन के घंड़ लियो हुए है जिनके सच साहिब लिखा हुआ हैं और एक विशाल भंडारे का एक इनोंने लिया हुआ है जिसमें हम देख सकते हैं कि एक इनके हाथ में देने हैं जिसमें विशाल भंडारे के बारे में बताया जा रहा है कि 15, 16 और 17 फर्वरी को एक भंडारे का आयोजन किया जा रहा है और इस भंडारे में जो है एक दहेज के तो दर्शकों हम आपको बताना चाहेंगे कि यह शोबा यात्रा दुरगापुरी चौक पर पहुट चुकी है और प्रशाशन और संत्रामपाल जी के अनिवाईयों ने इस प्रकार की नवस्ता बनाई हुई है कि दिल्ली वासियों को बिल्कुल भी कोई ट्राफिक से जुड़ी हुई समस्यों का सामना ना करना पड़े आप देख सकते हैं ट्राफिक बड़े ही सुचारू रूप से चल रहा है और संत्रामपाल जी के जोशिश है वहे बिल्कुल दो लाइनों में आगे बढ़ते हुए और पीछे प्रशासन हो और संत्रामपाल जी के कुछ सेवादार है वहे भी इसको मैंटन करने में बहुत करते हुए प्रशासन हो और पीछे जो संत्रामपाल जी के अनुवाई है वहे आते हुए हम देख सकते हैं इनको कि किस प्रकार सही अनुशासर में पुलिस आगे इनके चल रही है जिससे कोई अवेवस्ता ना हो और जो शोबा यात्रा है वहे सुचारू रूप से चल सके यहाँ पर मैं पुलिस कर्मियों को अभिनांदन करना चाहूँगा जिस प्रकार उन्होंने इस पूरी यात्रा में अनुवाई हो का सयोग दिया है और जो ट्रासिक है उसको बड़े ही अच्छे तरीके से मैनेज करते हुए और जो यात्रा है उसको कोई कटिनाई ना हो और प्रकार का ये संद्रामपाल जी के अनुवाई और पुलिस का आपसी संयोग दिखाई दिखा है कि शंत्रामपाल जी महराज के अनुवाईयों के दुवारा एक शोबा यात्रा निकाली जा रही है इस शोबा यात्रा का उद्देश है मुंदिकास्तित इनके आस्रम में एक भंडारे का आयोजन किया जा रहा है जिस भंडारे में दहेज के बिना शादियों का जो है एक आ यहाँ पर विसाल बंडारे का जो निमंतर है वो उनके अनिवाई दे रहे हैं। आप देख सकते हैं कि भारी संख्या में जो है सुधालियों का उजूम यहाँ पर आया हुआ है। लेगों के हाथ में बैनर्स हैं, कुछ पैंपलेट्स हैं, जो वे लेगों के बाट रहे हैं और लेगों से मुन्ड़ का आश्रम आने के लिए आगरह कर रहे हैं और बड़ी ही आच्छी विवस्ता में यह जो शौबा यात्रा है वो जा रही है सब लोग जो है आप देख सकते हैं बिलकुल दो लाइनों के अंदर जा रहे हैं आपने अक्सर देखा होगा कि जपनी ऐसा कोई आयेजन करते हैं तो वहाँ पर बड़ी ही अविवस्ता हो जाती है ट्रैफिक की लेकिन यहाँ पर जो है उनके श्रधालू संत्रामपाल जी के बड़ी अच्छे और अच्छे तरीके से अनुशाशन में जाते हुए इस शोबा यात्रा को कर रहे हैं जिससे कि आम जन्ता को कोई दिक्कत और परेशानी नहीं हो तो जैसा कि हमने देखा है कि यह जो शोबा यात्रा है वह सीमापुरी से स्टार्ट हुई और हम शुरू से ही देखते चले आ रहे हैं कि इसमें दिल्ली पुलिस ने बहुत ही अच्छा सयोब किया है संत्रामपाल जी की जो शोबा यात्रा है इसको निकालने में कहीं भी जो दिल्ली वासी है उनको कोई समस्या ना हो और ट्राफिक जो है सुचारू रूप से चल चके इसके लिए पुलिस आगे-ागे चल रही है और यहाँ पर जो संत्रामपाल जी के अनुवाई है यह भी की मार्कदोशन में बने ही शांती पूर्व तरीके से और अनुशासन से इस सोबा यात्रा को निकाल रही है तो आप देख सकते हैं कि बहुत लंबा हुझू में अक्सर जेखने में आता है कि इतनी बड़ी जब कोई यात्रा निकाली जाती है तो इसमें अवेवस्ता हो जा अब दिखाईगी वहाँ तक आपको यहां तक आपको जो है नजर दुखाई देंगे और बंडारे का आनन्द ले रहे हैं और यहां थोड़ा सा ही आगे चलके आप देखेंगे कि जहां से बंडारा वित्रण किया जा रहा है जन्यवाद